भोले के वक्तों का स्वागत है अगर आप भी अपनी समस्याओं को दूर करना चाहते हैं और भोले नाथ से अपनी मनो कामना पूरी करवाना चाहते हैं तो आप चीजे शिव मंदिर में जरूर ले कर जाएं पांचों चीजों की जानकारी गुरुजी पंडिप्रदीप मिश्रजी ने अप्री कताओं में दी है वही बहुमूली जानकारी हम आपको दे रहे हैं पहली चीज शिव मंदिर में जाने का मन मना लिया है तो एक लोटा साब जल जरूर ले जाएं सिर्फ एक लोटा जल रोजाना अर्पित कर देने से भोले नाथ आपकी सभी प्रकार की समस्याओं को दूर कर देते हैं और उनका अंत कर देते हैं दूसरी चीज अगर पैसो की कमी है और नोकरी भी नहीं है ना ही बिजनिस अच्छा चल रहा है तो एक लोटा जल में एक कमल पुष्प या फिर एक कमल गट्टे को डाल कर निकाल ले और उस कमल गट्टे को निकालने के बाद उस जल को शिवलिंग में अर्पित कर दे कमल पुष्प वाले जल शिवलिंग में अर्पित करने से महाद्यों के साथ साथ महाल अच्मी की भी आप पर कप्रा जरूर होती है और धन सम्बंदे सभी समस्याओं से आपको छुटकाना मिलना निश्चित है तीसरी चीज बेल पत्र मातर पारवती के अशुरू से उत्पन हुई है और इसे भी महाद्यों से कई प्रकार की मनोकामनाओं की पूर्ती के लिए शिवलिंग पर अर्पित किया जाता है चोती चीज धतूरा का इस्तमाल हमेशा नोकरी या व्यफसाय में ब्रद्धी के लिए किया जाता है एक धतूरा शिवलिंग में महीने में एक बार जरूर अर्पित करें पांचवी चीज अक्षद एक चावल का दाना शिवलिंग पर अर्पित करके आप अपनी मनोकामना बोल दें तो उस मनोकामना को महादेव जरूर पूरा करते हैं बस अक्षद पूर्ण होना चाहिए और आपके दोरा महादेव की पूजा अर्चना पूरे विश्वास और स सब्सक्राइब के साथ होना चाहिए